हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे पुल रिक्वेस्ट क्या होती है और कैसे हम अपने मेन ब्रांच को प्रोटेक्ट कर सकते हैं ताकि हर एक यूज़र कमिट ना कर पाए। जो रिपोजिटरी का ओनर है, जो पूरे प्रोजेक्ट का ओनर है, वही जब अलाउ करेगा, जब अप्रूव करेगा, तभी कोई कमिट कर पाएगा। एक्चुअल में कमिट कोई कर नहीं पाएगा। फिर जो ओनर है उस पुल रिक्वेस्ट को अप्रूव करेगा, उसके बाद फिर मर्ज कर सकते हैं। तो चलो अपने स्क्रीन पे आते हैं और ये जो हमारी रिपोजिटरी है लर्निंग गिट, इसका एक्सेस मैंने एक और यूज़र को दिया है। उस यूज़र का नाम है अनुराग। ठीक है, यहाँ पे हमने दूसरे ब्राउज़र में खोल रखा है, इसके पास एक्सेस है। अभी ये अगर मेन ब्रांच में अनुराग है तो इसमें ओपन कर सकता है, किसी भी फाइल को एडिट कर सकता है, कमिट कर सकता है। अगर यहाँ पे मैं चाहूँ तो मैं इसको एडिट करके ये आ, मैं कुछ भी मैं यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ। मैंने ये पूरा पैराग्राफ रिमूव कर दिया और यहाँ पे कोई भी कमिट मैसेज डाल के commit directly to main branch, तो मैं डायरेक्टली मेन ब्रांच में कमिट कर सकता हूँ। लेकिन अभी देखना, मैं थोड़ा सा बैक जाता हूँ एक स्टेप, मैं यहाँ पे लीव करता हूँ, कोई भी चेंजेस मुझे चाहिए नहीं, और मैं यहाँ पे आऊँगा और मैं अपने मेन ब्रांच को प्रोटेक्ट करूँगा। मैं ऐसा कर दूंगा कि कोई इसमें कमिट ही नहीं कर पाएगा। तो जितने भी कंट्रीब्यूटर्स को हम ऐड करेंगे, जैसे हमने देखा था कि अलग अलग कंट्रीब्यूटर्स को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे कोलैबोरेटर में जाएंगे और यहाँ पे ऐड पीपल करके अलग अलग कोलैबोरेटर को ऐड कर सकते हैं। तो हमने अभी एक ही कोलैबोरेटर को ऐड किया है। तो अभी हम क्या कर सकते हैं, अपने ब्रांचेस में जाएंगे, हम ब्रांचेस में जाके अपने मेन ब्रांच को प्रोटेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे ऐड ब्रांच प्रोटेक्शन रूल एक बटन आपको मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना है और फिर यहाँ पे ब्रांच का नाम डाल देना है, किस ब्रांच को आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे मेन ब्रांच का नाम डाल दूंगा और यहाँ पे इस पे टिक कर दूंगा, require a pull request before merging, यानी कि एक पुल रिक्वेस्ट की ज़रूरत होगी बिफोर मर्जिंग। और फिर उसमें ये ये वाला भी ऑप्शन टिक रहना चाहिए, नहीं तो वो खुद ही पुल रिक्वेस्ट करके खुद ही मर्ज कर लेगा। कमिट तो नहीं कर पाएगा लेकिन खुद ही पुल रिक्वेस्ट क्रिएट करेगा और वहाँ पे मर्ज का ऑप्शन आ जाए आ जाएगा और वो खुद ही मर्ज कर लेगा। तो यहाँ पे एक अप्रूवल चाहिए होगा, उसके बाद फिर मर्ज कर सकेंगे। ऐसा हमें इस पे भी इन दोनों पे टिक लगा देना है और फिर क्रिएट कर देना है, एक रूल क्रिएट कर देंगे। अब अगर हम यहाँ पे आते हैं, इस अनुराग वाले अकाउंट पे आते हैं और इसको हम एडिट करने जाते हैं। मैं जाता हूँ इसको एडिट करने, नहीं कोई भी चेंज करता हूँ, इसको रिमूव करता हूँ मैं, इसको मैंने रिमूव कर दिया। अब ये देखो यू कैन नॉट कमिट, इस वाले ऑप्शन पे टिक नहीं हो रहा है। ये बोल रहा है you can not commit to the main branch, it is product protected. ये बोल रहा है एक ऐसी ब्रांच है जो कि प्रोटेक्टेड है, इसमें तुम डायरेक्टली कमिट नहीं कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन है कि एक नई ब्रांच क्रिएट करो, create a new branch for this commit. अगर तुम ऐसा करोगे तो एक नई ब्रांच क्रिएट होगी और फिर ऑटोमेटिक पुल रिक्वेस्ट क्रिएट हो जाएगी। तो हम ऑटोमेटिक नहीं करना चाहते हैं, मैं कैंसिल करता हूँ इसको।
मैं सारे चेंजेस को लीव कर, करूँगा और मैं एक नई ब्रांच करता हूँ। मैं एक बग फिक्स नाम से ब्रांच क्रिएट करता हूँ। मान लो कोई हमें बग फिक्स करना है तो मैं एक बग फिक्स नाम से ब्रांच क्रिएट करूँगा और मैं क्रिएट कर दूंगा ब्रांच। मैंने इस क्रिएट पे क्लिक कर दिया है और अभी एक नई ब्रांच क्रिएट कर ली है। अब इस ब्रांच में कोई भी प्रोटेक्शन वाला रूल नहीं लगा है, हम इसको प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं। इसके अंदर हम कोई भी चेंजेस कर सकते हैं। जैसे ये अनुराग का जो अनुराग नाम से यूज़र है, यहाँ पे कोई भी अबाउट फाइल में या किसी भी फाइल में चेंज कर सकता है। तो अगर हम यहाँ पे रीनेम करने आएंगे और यहाँ पे देखेंगे तो you can directly commit to the bug fix branch, तो इसमें तुम डायरेक्टली कमिट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे कमिट कर दिया है। और आइडियली डायरेक्टली गिटहब में कोई काम नहीं करता है, एक ब्रांच यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे और फिर उस ब्रांच को अपने लोकल में पुश पुल कर लेंगे, फेच कर लेंगे, नहीं, जो नई ब्रांच क्रिएट करेंगे, और फिर वहाँ पे चेंजेस करके फिर उसके बाद पुश करते हैं, उसके बाद वहाँ पे कमिट करके फिर पुश कर देते हैं। लेकिन हम डायरेक्टली यहाँ पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं करके मैं यहाँ पे कर देता हूँ बग फिक्स्ड या फिर फिक्स बग, फिक्स बग ऐसा करके मैं यहाँ पे कमिट कर देता हूँ चेंजेस। इस ब्रांच में मैं कमिट करूँगा चेंजेस, तो ये चेंजेस मैंने कमिट कर दिया है। अब इस चेंज को हमें मेन ब्रांच के अंदर लेके जाना है, ठीक है। हमने एक नई ब्रांच क्रिएट करके हमने कर दिया है। अब ये चेंज हमारा मेन ब्रांच में कैसे जाएगा, हम डायरेक्टली मर्ज नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, तो हम कमिट कर सकते हैं। तो हमें क्या करना होगा, हमें पुल रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन में जाना होगा और हमें एक नई पुल रिक्वेस्ट रेज करनी होगी। नई पुल रिक्वेस्ट कैसे रेज करेंगे, वैसे तो यहाँ पे एक दिया है कि यहाँ पे बोल रहा है कि बग फिक्स एक जो ब्रांच है उसमें अभी रिसेंटली कुछ एक कमिट किया गया है एक मिनट पहले, उसमें तुम तुम डायरेक्टली पुल रिक्वेस्ट रेज कर सकते हो। लेकिन हम एक न्यू पुल रिक्वेस्ट करते हैं। न्यू पुल रिक्वेस्ट करेंगे तो ये बोल रहा है कि किस ब्रांच से किस ब्रांच में तुम्हें चेंज कर, लेके जाना है। तो मेन में हमें डालना है और किस ब्रांच से हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो हम बग फिक्स यहाँ पे करेंगे तो ये बोल रहा है कि एबल टू मर्ज, यानी कि हम मर्ज कर सकते हैं, इसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। और ये बता रहा है कि जब हम मर्ज करेंगे तो about dot H T M L से ये फाइल इस about dot J S about dot H T M L में से ये लाइन गायब हो जाएगी, ये इतना बता रहा है। तो ठीक है, अभी मैं क्या क्या करता हूँ, एक पुल रिक्वेस्ट क्रिएट करता हूँ, क्रिएट पुल रिक्वेस्ट, और यहाँ पे हम कुछ डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, कोई भी अगर हम चाहें तो लिख सकते हैं यहाँ पे डिटेल में कि हमने क्या करके क्या फिक्स किया है, कैसे कैसे किया है। तो यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं डालता हूँ, मैं सीधा करूँगा क्रिएट पुल रिक्वेस्ट। और यहाँ पे देखो ये बोल रहा है कि review required merge is blocked, यानी कि अभी ये हाँ, जो ऑथर है इस पूरे रिपोजिटरी का यूज़र है, यानी कि procodrr, वहाँ पे जाके हमें इसको रिव्यू एक बार करना होगा, एक बार अप्रूव करना होगा। At least one approving review is required. तो यहाँ से जाके हम एक बार रिव्यू करेंगे। अब यहाँ पे अगर हम पुल रिक्वेस्ट में जाएंगे तो यहाँ हमें एक पुल रिक्वेस्ट मिलेगी कि जो अनुराग है, ये देखो One now open by Anurag Singh this पूरा यूज़र आईडी दिखा रहा है यहाँ पे। मैं बोल रहा है कि अनुराग ने एक आ, एक पुल रिक्वेस्ट ओपन की है तो तुम इसको एक बार अप्रूव कर दो। तो यहाँ पे मैं आके देखूंगा और यहाँ पे ऐड योर रिव्यू करके आ रहा है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। ये सब कुछ procodrr वाले अकाउंट में कर रहा हूँ मैं, और ये यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि इस फाइल को रिमूव किया जा रहा है। तो मैं रिव्यू चेंजेस करूँगा, एक बार रिव्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे अप्रूव हमें करना है, ठीक है, अप्रूव करना है। कमेंट करने से कुछ नहीं होगा, अप्रूव करके यहाँ पे कुछ भी मैसेज लिख सकते हो, well your request your PR, इसको पुल रिक्वेस्ट को शॉर्ट में पीआर भी बोलते हैं, इज अप्रूव। तो तुम्हारी पीआर मैं अप्रूव कर रहा हूँ और इसमें मैं सबमिट रिव्यू करूँगा। तो देखो यहाँ पे दिखा रहा है कि तुमने इसको अप्रूव कर दिया है। अब चाहो तो तुम भी मर्ज कर सकते हो, इस बटन पे अगर क्लिक करोगे तो तुम मर्ज कर सकते हो, नहीं तो ये यूज़र भी मर्ज कर सकता है। यहाँ पे भी मर्ज का ऑप्शन आने लगा है। तो अभी मैं यहीं से मैं मर्ज करता हूँ। तो एक बार रिव्यू करने की ज़रूरत होती है, फिर उसके बाद चाहे तो जो ओनर है वो खुद मर्ज कर सकता है, और फिर उस अगर चाहे तो जिस यूज़र ने पीआर रेस की थी वो भी मर्ज कर सकता है। अब यहाँ पे मैं मर्ज करूँगा, कंफर्म मर्ज। तो इस तरह से हम एक पुल रिक्वेस्ट को मर्ज कर सकते हैं। जब किसी भी कंपनी में काम करते हैं हम, तो ऐसे ही जो पूरी रिपोजिटरी होती है उसका जो मेन ब्रांच होता है, मेन ब्रांच होगा या मास्टर ब्रांच होगा या और भी कोई नाम हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है मेन या मास्टर हो। जो भी हमारी पूरे रिपोजिटरी की जो मेन ब्रांच होगी उसमें हर एक डेवलपर को एक्सेस नहीं होता, उसमें केवल मैनेजर को या लीड इंजीनियर जो होते हैं उनके पास एक्सेस होता है। तो हम लोग एक ब्रांच क्रिएट करते हैं, जब एज अ डेवलपर काम करेंगे तो हम उस मेन ब्रांच से अपनी एक नई ब्रांच क्रिएट करेंगे, तो उस पूरे मेन का कोड आ जाएगा और फिर उसमें जो भी बग फिक्स करना है, कोई नया फीचर इंप्लीमेंट करना है, वो सब कुछ करके हम फिर हम अपना एक पुल रिक्वेस्ट भेजेंगे, फिर वहाँ से अप्रूव किया जाएगा और ज़्यादातर केसेस में अप्रूव करके वही मर्ज कर देते हैं। और अगर हम चाहें तो खुद भी मर्ज कर सकते हैं, एक बार वहाँ से अप्रूव हो जाता है तो। तो इस तरह से काम होता है, इस तरह से हम पुल रिक्वेस्ट भेजते हैं और अप्रूव होता है, मर्ज होता है, पूरा साइकिल चलता है। और कंपनीज में ज़्यादातर गिटहब नहीं यूज़ होता है। कंपनीज में आप देखोगे तो अगर कोई भी बड़ी कंपनी है वहाँ पे बिट बकेट यूज़ होता है, तो उसमें भी चीज़ें सेम ही रहती हैं, थोड़ा यूआई अलग रहेगा, अलग अलग कलर रहेगा, अलग थीम रहेगा। जैसे कि एक चीज़ मैं अलग आपको दिखाता हूँ क्या रहेगा वहाँ पे। मैं यहाँ पे अगर मैं पुल रिक्वेस्ट पे जाऊँ तो न्यू पुल रिक्वेस्ट अगर मैं करूँ तो ये जिस ब्रांच में हम पुश कर रहे हैं, जिस ब्रांच में हमें डालना है और जिस ब्रांच से डालना है, वो इस यहाँ पे ये एरो इस तरफ है, वहाँ पर बिट बकेट में उल्टी होती है। मतलब हमारी जो मेन ब्रांच रहेगी यहाँ पे रहेगी, जिस ब्रांच से हम डालेंगे इस ब्रांच वो इस तरफ रहेगा। तो बेसिकली हो है सेम ही चीज़, बस इधर का उधर हो जाता है। मतलब आ, काम एक ही होता है, रिक्वेस्ट वैसे ही जाती है, वहाँ से अप्रूव वैसे ही किया जाता है, बाकी थोड़ा बहुत चेंजेस होता है वो आप जब जब कभी अपने कंपनी में काम करेंगे तो ऑटोमेटिक धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको पुल रिक्वेस्ट रेज करना आ गया होगा, आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि मेन जो ब्रांच होती है उसमें कैसे रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, और मेन ब्रांच ही नहीं किसी ब्रांच में भी हम रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। वहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन में जाना है, ब्रांचेस में जाना है, वहाँ पे रिस्ट्रिक्शन ऐड कर देना है, कोई भी प्रोटेक्ट कर देना है जिस भी ब्रांच को हमें प्रोटेक्ट करना है। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप Telegram group में भी अपने डाउट पूछ सकते हैं। उस Telegram group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे काफ़ी अच्छे लोग हैं, एक दूसरे की सपोर्ट करते हैं। और अगर आप चाहें तो कोई भी क्वेश्चन मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। हम लोग हर संडे लाइव करते हैं गूगल मीट पे रात को आठ बजे। आप रात आठ बजे गूगल मीट ज्वाइन करके आप डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।